नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में शाओमी मी 10T वर्सस रियल मी X3 सूपर जूम एडिशन का फुल डेप्थ कमपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो मी 10T में 6.5 इंच जबकी सूपर जूम एडिशन में 6.45 इंच की लेंथ मिल पी है जोकी मी 10T से कम है वीड़ की बात करें तो मी 10T में 3.01 इंच जबकी सूपर जूम एडिशन में 2.98 इंच की वीड़ मिलती है जोकी मी 10T से कम है बात करें थिकनेस की तो मी 10T में 0.37 इंच जबकी सूपर जूम एडिशन में 0.35 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो, मी 10T में 216 ग्राम्स, जबकि सुपर जूम अडिशन में 202 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं, डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही, इपस LCD की डिस्प्ले मिलती है, आस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही, 20 रेशियो नौ मिलता है, डिस्प्ले साइज की बात करें तो, मी 10T में 6.67 इंचर्ज जबकि सूपर जूम अडिशन में 6.6 इंचर्ज मिलती है. डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही, 1080 by 2400 मिलता है. Screen to Body Ratio, Mi 10T में 85.15 प्रतिशत जबकि सूपर जूम अडिशन में 84.7 प्रतिशत मिलता है. बात करें PPI Density की तो, Mi 10T में 395 प्रति इंच जबकि सूपर जूम अडिशन में 399 प्रति इंच मिलती है. महत्वपून हिस्सा है. अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की. दोस्तों, सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो, Mi 10T में 4 कैमरा देखने को मिलता है. जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera देखने को मिलता है. और Super Zoom Edition की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है. जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera और आखिर में Macro Camera देखने को मिलता है. बात करें विडियो कैमरा की तो, Mi 10T में 10 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है. और Super Zoom Edition की बात करें तो उसमें 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते है. अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की Selfie Camera की तो, Mi 10T में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की 8 डिफरेंट फीचर्स मिलते है. और Super Zoom Edition में डूल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 10 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Mi 10T में Adreno 650 जबकी Super Zoom Edition में Adreno 640 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Mi 10T में Qualcomm Snapdragon 865 और Super Zoom Edition में Qualcomm Snapdragon 855 Plus मिलता है बात करें RAM की तो Mi 10T में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 6 GB, 8 GB की RAM मिलती है जबकी Super Zoom Edition में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 8 GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Mi 10T में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB, 128 GB की storage मिलती है जबकी Super Zoom Edition में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 256 GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों phone में नहीं है operating system दोनों phone में Android V10 Q देखने को मिलती है battery Mi 10T में 5000 mAh जबकी Super Zoom Edition में 4200 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो दोनों phone में same ही दो colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो Mi 10T में दो variant देखने को मिलते है जिसमें की 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 28,960 रूपीज 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 34,999 रूपीज में मिलता है और बात करें Super Zoom Edition की तो उसमें एक ही variant मिलता है जो की 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 23,999 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉन्स यानि की फाइदे और नुकसान की तो दोनों phone में 4 फाइदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है फाइनली बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों phone सेम ही है में कैमरा में दोनों phone सेम ही है फ्रंट सेलफी कैमरा में दोनों phone सेम ही है परफॉर्मेंस में Mi 10T आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे phone को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें OnePlus 8T है जो की 38,999 रुपे में मिलता है दुसरा Realme X7 Pro है जो की 26,999 रुपे में मिलता है तीसरा Xiaomi Mi 10T Pro है जो की 34,930 रुपे में मिलता है और लास्ट competitor phone की बात करें तो उसमें Vivo V20 Pro है जो की 29,999 रुपे में मिलता है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना